तो दोस्तों ये वीडियो नंबर है सेवन और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे जो हम लोग प्लगइन इंस्टॉल करेंगे जिसको यूज़ करके हम लोग जो है SEO Optimized Posts लिख सकेंगे, ठीक है। तो अब तक की जितनी भी वीडियोस वगैरह थी उसमें हमने ऑलरेडी जो है पूरा सेटअप वगैरह करना सीख लिया था, ठीक है, कि वर्डप्रेस वेबसाइट वगैरह कैसे सेटअप करना है, कैसे उसको जो है डोमेन नेम वगैरह ख़रीदना है, कैसे मैपिंग करनी है, कैसे जो है एसएसएल इंस्टॉल करना है। अगर आप देखोगे तो हमारी वेबसाइट जो है एसएसएल पे चल रही है, यानी सिक्योर है, कैसे मतलब हमने फ्री ऑफ कॉस्ट जो एसएसएल वगैरह जनरेट किया था। तो ये सब चीज़ें आप ऑलरेडी सीख चुके हो। अब जो है हमारा ब्लॉगिंग का काम शुरू होगा, यानी कि अगर आप देखोगे, अगर मैं ब्लॉग पे जाता हूँ तो अब तक हमने एक भी ब्लॉग नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम जो है अब अपना ब्लॉगिंग का काम है वो शुरू करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले तो आप लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद जो है वर्डप्रेस के अंदर एडमिन कंसोल है उसमें जाइए और क्लिक कीजिए पोस्ट्स पे, ठीक है। तो पोस्ट बेसिकली पोस्ट्स हैं जो कि आपके ब्लॉग्स हैं, और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जब आप इंस्टॉल करते हो वर्डप्रेस तो एक ऑलरेडी पोस्ट लिखा हुआ होता है हेलो वर्ल्ड का, तो इसको क्या करते हैं डिलीट कर देते हैं क्योंकि हमारे किसी काम का नहीं है। और उसके बाद जो है हम शुरू करेंगे नई पोस्ट लिखना, ठीक है। तो अभी आप देखोगे सारे पोस्ट थे जितने भी सारे डिलीट हो गए हैं। अब हम शुरू करेंगे नया पोस्ट लिखना। उसके लिए हम जाएंगे ऐड न्यू पे और अब यहाँ से जो है पोस्ट लिखने का हमारी जो हमारी जर्नी है वो शुरू हो जाएगी। तो एडसेंस अप्रूवल से पहले लगभग आप कोशिश करो कुछ जो है अराउंड, मैं बोलूँगा अराउंड पंद्रह पोस्ट, बारह से पंद्रह पोस्ट जो अच्छे क्वालिटी के हैं उसको ज़रूर लिख लो, ठीक है। तो ऐसे अगर न्यू पोस्ट पे जाके आप जो है पोस्ट लिखना जो है वो शुरू कर सकते हो। लेकिन एक चीज़ आप देखोगे यहाँ पे दोस्तों, तो आ, ये जो है जो पोस्ट यहाँ से अगर मैं लिखना शुरू करूँगा there is no benefit which I am going to get, कोई मेरे को बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, क्योंकि जितना भी पोस्ट है मुझे चेक करना पड़ेगा कि वो SEO ऑप्टिमाइज्ड है कि नहीं है, वो सब काम जो है मुझे मैनुअली करना पड़ेगा। मैं वो चीज़ नहीं चाहता हूँ। तो मैं क्या करने वाला हूँ, हम लोग डाउनलोड करेंगे एक प्लगइन जिसका नाम है योस्ट। yoast plugin जो है उसको यूज़ करके आप जो है SEO Optimized Posts वगैरह लिख सकोगे। मैं बताऊंगा आपको वो कैसे वर्क करता है, लेकिन सबसे पहले आप जाओ प्लगइन्स पे, प्लगइन्स के जाने के बाद जाओ ऐड न्यू पे। ऐड न्यू के बाद जो है हमारा शुरू हो जाएगा प्लगइन सर्च करने का सिलसिला। यहाँ पे हमें टाइप करना है योस्ट, तो ये है स्पेलिंग योस्ट के। उसके बाद जो है Yoast SEO, ठीक है, ये वाला जो प्लगइन है आपको देखोगे फाइव प्लस मिलियन जो है एक्टिव इंस्टॉलेशन है, यानी कि बहुत सेफ सिक्योर है। रेटिंग आप देख सकते हो फाइव प्लस मिलियन तो इसके सिर्फ जो है एक्टिव इंस्टॉलेशन है। जो Yoast SEO जो है बहुत से ब्लॉगर्स यूज़ करते हैं और आपको ये ये बहुत अच्छा प्लगइन है। गो अहेड इसको इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद इसको एक्टिवेट करेंगे और उसके बाद मैं दिखाऊंगा कैसे जब आप नया पोस्ट लिखने जाते हो तो वहाँ पे ये Yoast SEO आपकी कैसे हेल्प करेगा एक optimised article, SEO optimised article लिखने में। तो दोस्तों जो इंस्टॉलेशन हो चुका है, अब ये दिखा रहा है एक्टिवेट की ऑप्शन, तो यहाँ पे एक्टिवेट पे क्लिक कर दो। उसके बाद जो है एक्टिवेशन इसका है वो स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, आप देखोगे ये डायरेक्टली हमें ले गया योस्ट यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली नो सॉरी ये ले गया है हमें प्लगइन्स वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे अगर आप प्लगइन पे क्लिक करोगे, इंस्टॉल प्लगइन्स पे जाओगे तो उसके बाद भी आपका यही पेज खुलेगा। यहाँ पे हम लोग सर्च करते हैं Yoast SEO, तो यहाँ Yoast SEO देख सकते हो आप एक्टिवेटेड है, ठीक है। जब एक्टिवेट होगा तो यहाँ पे डीएक्टिवेट वाली ऑप्शन आ रही होगी, अगर ये डीएक्टिवेटेड होगा तो यहाँ पे एक्टिवेट की ऑप्शन आ रही होगी। अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे एक्चुअली हमें ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत है नहीं। हम जाते हैं न्यू पे, न्यू पे जाने के बाद हम पोस्ट जो है नया पोस्ट लिखना शुरू कर सकते हैं। और हम क्या कर सकते हैं, यहाँ लेफ्ट साइड में भी देखोगे तो आप पोस्ट की ऑप्शन आ रही है, वहाँ से भी हम ऐड न्यू पे जा सकते हैं। तो जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है वो ऑप्शन चूज़ करो और उसके बाद हम लोग जो है पोस्ट लिखना शुरू करते हैं। तो पहला जो मेरा पोस्ट है वो मैं सोच रहा हूँ, एक मैंने अभी अभी वीडियो बनाई है जिसका नाम है कि कैसे हम फ्री एसएसएल जो है अपनी वेबसाइट के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। वो एक्चुअली वीडियो भी जो है ये प्लेलिस्ट का ही हिस्सा है। तो मैं सोच रहा हूँ जो अपना पहला आर्टिकल भी लिखूँ वो इसी पे लिख देता हूँ ताकि मैं आपको क्विकली समझा सकूँ कौन कौन सी चीज़ें हैं जो मैं फॉलो करता हूँ जब भी आर्टिकल लिखना शुरू करता हूँ। तो यहाँ एक चीज़ आप देखोगे, अब ये वाला जो योस्ट का प्लगइन है वो यहाँ पे आ गया है, ठीक है। तो ये अब हमारी हेल्प करेगा, ये हमें बताएगा कि हमारी जो रीडेबिलिटी है या SEO एनालिसिस है वो कैसी है। बाय डिफ़ॉल्ट आप देखोगे SEO एनालिसिस बता रहा है नीड्स इंप्रूवमेंट, यानी कि अभी क्योंकि हमारे हमने वैसे भी वेबसाइट में कुछ लिखा नहीं है तो हमें पता है कि इसको अभी हमें लिखना शुरू करना है। उसके बाद जो है मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम ये जो इम्प्रूवमेंट करेंगे अपने ब्लॉग में। ओके, एक चीज़ और आप कर सकते हो, यहाँ पे क्लिक कर लो Yoast SEO पे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देखोगे ये ऑप्शन आ जाएगी readability analysis and SEO analysis, जिसको कि आप एक्सपेंड कर सकते हो या फिर उसको मिनिमाइज़ कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप स्क्रॉल डाउन भी करते हो तो आप देख सकते हो Yoast SEO जो है वो यहाँ पे आपको दिखा रहा है, सारे जितने भी ऑप्शंस हैं वो सब दे रहा है। तो अब हम अपना आर्टिकल शुरू करते हैं। आर्टिकल को जैसे हम नाम देते हैं free SSL for your website. तो लेट्स बिगिन. मैं इसको नाम देता हूँ, टाइटल में डालता हूँ फ्री SSL। अगेन दोस्तों डिपेंड करेगा कि आप जो है कितना आप इंग्लिश में अच्छे हो, हो सकता है आप बहुत ही अच्छे आर्टिकल लिखते हो, ठीक है। तो उन सब केसेस में जो है आपको बेनिफिट मिलेगा। मेरे सिनेरियो में एनीवेज जो मैं सिर्फ आपको सिखाने के लिए लिख रहा हूँ यहाँ पे, तो I am just going to you know जितना बेसिक जो SEO ऑप्टिमाइज्ड है वो लिखने वाला हूँ। और यहाँ पे आप देखो जो हमने ऊपर टाइटल दिया था उसी टाइटल को यहाँ पे जो फोकस की फ्रेज़ है उसमें मैं डाल दूंगा। फोकस की फ्रेज़ यानी कि हमारी जो वेबसाइट है वो इस की फ्रेज़ के ऊपर ही रैंक करेगी या ऑप्टिमाइज्ड होगी। अब हमने ये डाल दिया है free SSL for WordPress website. उसके बाद थोड़ा सा आप नीचे आओगे तो यहाँ पे देखोगे SEO टाइटल लिखा हुआ है। SEO टाइटल यानी कि जो हमारी वेबसाइट अगर कोई सर्च करेगा free SSL for WordPress, ठीक है। जैसे मैं अभी जैसे हम Google करते हैं free SSL for WordPress, ठीक है। तो हम आप यहाँ देखो बहुत सारे जो हैं यूआरएल वगैरह बहुत सारे पोस्ट दिखा रहे हैं, ठीक है। और यहाँ जो टॉप पे टाइटल दिखा रहा है और उसके नीचे जो है डिस्क्रिप्शन दिखा रहा है। तो ये सेम चीज़ ये कहाँ से आ रही है, ये जो आ रही है यहाँ से, यानी SEO टाइटल एंड जो मेटा डिस्क्रिप्शन से। तो SEO टाइटल में आपको कुछ ऐसी कैची कैची चीज़ें लिखनी है जिससे कि लोग आपकी साइट पे क्लिक करें, क्योंकि आप देखोगे यहाँ पे शुरू में आपको सिर्फ टाइटल दिखता है और थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन दिखता है। आप टाइटल के फिर बेसिस पे ही क्लिक करते हो किसी वेबसाइट पे। तो हम लोग यहाँ पे दिखा रहा है by default free SSL for WordPress website, और इसके साथ जो है मैं यहाँ पे जाके थोड़ा सा और ऐड कर देता हूँ। इसको हम लोग लिख देते हैं ईजी टिप्स 2021, ठीक है। मैंने जस्ट थोड़े से चेंजेस किए हैं विच इज़ गुड इनफ. और इसके बाद जो है डिस्क्रिप्शन आपको लिखना है। तो डिस्क्रिप्शन में जो हम लोग क्या कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में एक चीज़ का हमें ध्यान रखना है कि यहाँ पे जो फोकस की फ्रेज हैं यही वाले वर्ड्स आपको यहाँ यूज़ करने हैं। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ लर्न टू, लेट्स से हम लोग हम लोग यहाँ पे लिखते हैं नेवर बाय एसएसएल। तो दोस्तों यहाँ पे देखोगे मैंने जस्ट क्विकली जो है मेटा डिस्क्रिप्शन दे दिया। एक चीज़ आपको ध्यान में रखना है, यहाँ पे जो मेटा डिस्क्रिप्शन में वर्ड्स वगैरह जो यूज़ करो वो वही वर्ड यूज़ करो जो यहाँ पे फ्री जो जो फोकस की फ्रेज में आपने यूज़ किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऑलमोस्ट अगर मैं देखूँ SEO एनालिसिस जो कि पहले रेड में दिखा रहा था, अब ये जो है अब ये थोड़ा सा चेंज हो गया है इसका कलर, यानी कि इस टाइम में ओके कंडीशन में हमें इसको ओके की जगह हमें इसको हमेशा ग्रीन में रखना है। तो उसके लिए क्या बोल रहा है, हमें क्या करना है, अगर आप इसको एक्सपेंड करोगे तो आपको ये प्रॉब्लम बताएगा क्या क्या प्रॉब्लम है। तो इस टाइम पे SEO एनालिसिस में हमें बता रहा है जो प्रॉब्लम है वो ये है कि हमारा जो टेक्स्ट है वो ज़ीरो वर्ड्स है विच इज़ वेरी लेस, ठीक है, क्योंकि हमने आर्टिकल में एक्चुअली अभी कुछ लिखा नहीं है। तो अब हम लोग जो है अपना आर्टिकल लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको ये करनी है कि जब सबसे पहले तो आप अपना टाइटल दे दोगे, टाइटल के बाद जो है आप देना शुरू करोगे पैराग्राफ, यानी कि पहला पैराग्राफ लिखना शुरू करोगे। यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ और है, मैंने जो मैंने इंस्टॉल कर रखा है ग्रामरली, बिकॉज उससे मुझे हेल्प मिलती है ग्रामर वगैरह प्रॉपर लिखने में, ठीक है। तो वो अगर आप करना चाहो तो एनीवेज वो कर सकते हो। आई थिंक बहुत से लोग आप आप में से बहुत से लोग ऑलरेडी जानते होंगे। तो ये मैंने ग्रामरली इंस्टॉल कर रखा है, ठीक है। तो इसलिए अगर आप कहीं भी कुछ भी लिखते हो तो ग्रामरली आपको सजेशन देना शुरू कर देगा। जैसे आई थिंक यहाँ पे देख रहे हो आप जो ग्रामरली का आ रहा है, अगर आपने ग्रामरली नहीं इंस्टॉल कर रखा है तो ये सब चीज़ें नहीं आएंगी। एनीवेज अब यहाँ से जो है हम अपना जो फर्स्ट आर्टिकल लिखना शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहली चीज़ जो आपको ध्यान में रखनी है कि जो जो टाइटल आपने यूज़ किया हुआ है ये टाइटल आपके फर्स्ट पैराग्राफ में भी होनी चाहिए। तो मैं इसको कैसे लिखूँगा, मैं लिखना शुरू करता हूँ लर्न। तो मैंने जो आर्टिकल शुरू ही इससे किया कि learn to create free SSL for WordPress website, ठीक है। Now विद दीज तो दिस इज़ फाइन इनफ ठीक है। uh, उसके बाद जो है आप अपना जो नेक्स्ट जो है पहला हेडिंग लिखना शुरू कर सकते हैं। तो मैं जाऊंगा अब नेक्स्ट लाइन पे। नेक्स्ट लाइन पे जाने के बाद जो है इसको कन्वर्ट हम लोग करते हैं हेडिंग में। तो यहाँ पे जो प्लस दिखा रहा है, प्लस को आप प्लस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे सारे ऑप्शन आ जाएंगे जो भी अवेलेबल है, उसमें से जाके मैं सेलेक्ट कर लूँगा हेडिंग, ठीक है। अगर नहीं दिख रहा है हेडिंग तो आप जो है हेडिंग लिख दीजिए, यहाँ पे हेडिंग आ जाएगा। हेडिंग लिखने के बाद जो है इस पर सबसे पहले लेसे मैं लिखना चाहता हूँ सर्ट बॉट, क्योंकि जो स्टेप वन है वो ये है कि हमें सर्ट बॉट इंस्टॉल करना है। तो उसके लिए ये वाला जो लिंक है जहाँ से सॉफ्टवेयर डाउनलोड होता है, तो ये लिंक मैं देने वाला हूँ, ठीक है। तो मैंने कुछ ऐसा लिख दिया और यहाँ पे मैंने जो है लिख दिया you can download the software by clicking here, और ये क्लिकिंग हेयर है, यहाँ पे हम लोग एक लिंक दे देंगे। लिंक हमें जो देना है उसको हम रखेंगे ओपन न्यू टैब में, और यहाँ पे जो लिंक है वो हम पेस्ट कर देते हैं। दैट्स इट. अब यहाँ पे जो है कोई क्लिक करेगा तो जो है सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो जाएगा, ठीक है। ये जो अगेन आर्टिकल लिखने का काम है, इसमें आप कई बार वर्ड चेंज करते हो, सेंटेंस चेंज करते हो, तो आपको काफ़ी जो है ऊपर नीचे जाना पड़ता है, दाएं बाएं ऊपर नीचे, काफ़ी चीज़ें आपको चेंजेस जो हैं चेंजेस वगैरह करने पड़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो ऊपर वाला हेडिंग था वो मैंने डाउनलोडिंग के लिए कर दिया है, और जो सेकंड वाला हेडिंग है वो इंस्टॉलेश इंस्टॉलिंग सर्ट बॉट के लिए कर दिया है। और यहाँ पे जो मैंने इंस्ट्रक्शंस है कि कैसे उसको जो इंस्टॉल करना है वो लिखा हुआ है। और कोशिश करो कि आपका जो आर्टिकल है उसमें मिनिमम एक इमेज ज़रूर हो, यानी कि एक फ़ोटो कम से कम ज़रूर होनी चाहिए। तो इस केस में एनीवेज जो है मैं ये वाला सर्ट बॉट हाइफन हाइफन हेल्प वाला जो है उसकी इमेज डाल देता हूँ। एक चीज़ और दोस्तों ध्यान में रखनी है कि जब भी आप इमेज अटैच करते हो, जैसे देख सकते हो इस केस में इमेज है, तो इमेज आप देख लो कि ये जो अप्रोप्रिएट उसका साइज़ क्या होना चाहिए। अगर आप रीसाइज़ करना चाहते हो तो आपके पास ऑप्शन होती है इमेज रीसाइज़ वगैरह करने की, ठीक है। तो आपकी जो इमेज है वो प्रॉपरली विजिबल होनी चाहिए। उसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इमेज का ऑल्ट ज़रूर लिखा होना चाहिए। फॉर एग्जांपल इस इमेज पे क्लिक करो और यहाँ पे ये जो सेटिंग है, ठीक है, उस पर क्लिक करो और आप आ जाओगे यहाँ पे जो इस इमेज है, इस इमेज का ऑल्ट टेक्स्ट जो है वो ज़रूर होना चाहिए, ठीक है। कोई भी इमेज आप डालते हो उसका ऑल्ट टेक्स्ट ज़रूर होना चाहिए। तो इस केस में है आ, इसका मैं लिख देता हूँ सर्ट बॉट हेल्प कमांड, ठीक है। तो ये ये लिखना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ही जो आपकी साइट है वो धीरे धीरे बेसिकली जो SEO ऑप्टिमाइजेशन की तरफ बढ़ेगी। अगर मैं अभी यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करूँ तो मैं ऑलरेडी देख सकता हूँ कि जो रीडेबिलिटी एनालिसिस है वो ऑलरेडी हमारा ग्रीन में चल रहा है और जो SEO है वो अभी भी ऑरेंज में चल रहा है, which is okay okay it is not really bad but it is not good as well. तो हमें ये मेक श्योर करना है कि हमारा SEO एंड रीडेबिलिटी दोनों जो है वो बिल्कुल ग्रीन होने चाहिए, ठीक है। तो अगर मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ और देखता हूँ SEO एनालिसिस में, तो ये हमें बता रहा है कि क्या क्या जो SEO एनालिसिस के बेसिस पे क्या क्या जो चीज़ें हैं वो हमें इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो ये बोल रहा है इंटरनल लिंक्स, यानी कि जो हमारा ब्लॉग पोस्ट है उसमें कोई भी इंटरनल लिंक्स नहीं है। तो बेसिकली दोस्तों आपके जो आर्टिकल्स वगैरह होते हैं वो अगर एक दूसरे से लिंक होते हैं तो वो बहुत ही अच्छी बात है। तो इसलिए जो आपके पोस्ट है उसमें कोई ना कोई इंटरनल लिंक ज़रूर होना चाहिए। अगर आपके आर्टिकल में कोई भी इंटरनल लिंक नहीं है तो उस केस में आप जो है अपनी ही वेबसाइट का होम पेज का लिंक दे दो या कोई ना कोई रेलेवेंट लिंक ज़रूर दो। जैसे कि इस केस में मैं क्या करूँगा, अभी मैं एंड में लिखूँगा, लेकिन अगर जस्ट अगर आपको दिखाना हो तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि for more tips you can read articles, या फिर हम इसको ऐसे लिखते हैं कि you can read more articles here, ठीक है। और यहाँ पे जो आर्टिकल्स हेयर है उसको जो आप लोग है सेलेक्ट कीजिए, इसको जो है लिंक सेलेक्ट कीजिए, ओपन इन न्यू टैब कीजिए और यहाँ पे जो है आप अपने ब्लॉग्स का लिंक दे दीजिए। तो फॉर एग्जांपल इस केस में जो है अगर मैं ब्लॉग्स लिख दूँ तो ये जो है मेरी साइट को ही पॉइंट करेगा, मेरी साइट का जो ब्लॉग्स है उसको पॉइंट करेगा, ठीक है। तो उससे क्या होगा, अगर अब मैं स्क्रॉल डाउन करूँ तो जो हमें पहले आ रहा था कि नो इंटरनल लिंक, तो वो वाला आप देखोगे नो इंटरनल लिंक वाला भी अब ग्रीन हो गया, यहाँ पे इंटरनल लिंक देखिए ग्रीन हो चुका है, ठीक है। तो ऐसे ही धीरे वन बाय वन हमें जितने भी यहाँ पे पॉइंट्स दिख रहे हैं उनको सही करना है। तो यहाँ पे आप देखो एक पॉइंट आ रहा है key phrase in sub heading, use more key phrases और synonyms in your H two and H three sub heading. तो जितने भी हम लोग हेडिंग यूज़ कर रहे हैं तो उसमें जो की फ्रेजेज हैं हमारे यूज़ होने चाहिए। फॉर एग्जांपल ये जो मैंने हेडिंग यूज़ किया डाउनलोड सर्टबॉट फॉर विंडोज़ या इंस्टॉलिंग सर्टबॉट फॉर विंडोज़, ठीक है, तो इसमें ये जो हमारे की फ्रेजेज हैं ये यूज़ नहीं हो रहे हैं। तो अगर लेट्स से अगर आपको कोई भी तरीका नहीं मिलता है इसको यूज़ करने का, तो उस केस में आप जो है सिंपल सा हाइफन लिख के उसी को वापस लिख सकते हैं, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे जो है इस केस में मैं इसी को वापस लिख रहा हूँ। It is not really a good way, जो ये आ, ये काफ़ी नेचुरल होना चाहिए, ठीक है, और इसको आपको ओवर यूज़ नहीं करना है, आपको सिर्फ एक या दो हेडिंग में इसको यूज़ करना है। अगर मैं इसको यूज़ करने के बाद अगर स्क्रॉल डाउन करूँ तो आप देखोगे जो हमारे H two more than seventy five heading reflects the topic of the that is too much, okay. तो मतलब यहाँ पे देखो हमें अभी भी एरर आ रही है, अभी अब इसलिए एरर आ रही है because we are over using it, यानी जितने भी हमारे हेडिंग है सब में ही यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पे अगर मैं क्या करता हूँ फॉर द टाइम बीइंग इसको यहाँ से हटा देता हूँ, ठीक है, और स्क्रॉल डाउन करते हैं, फिर देखते हैं क्या होता है। अब आप देखोगे वो वाला जो एरर था वो जा चुका है, ठीक है, मतलब एरर नहीं था, जो रिकमेंडेशन था वो जा चुका है। यहाँ पे आ रहा है one of your H two and H three heading reflects the topic of your copy which is fine, good job, ये ग्रीन में हो चुका है, ठीक है। तो अभी जो हमारे SEO एनालिसिस में है उसमें ये रह गया है image, images on this page do not have alt attribute, ठीक है। तो ऑलरेडी जो हमारा इमेज था उसमें ऑल्ट एट्रीब्यूट तो हमने डाला था, यहाँ पे हम लोग जाके फिर से चेकिंग चेक कर लेते हैं। तो हाँ, हमने ऑल्ट एट्रीब्यूट तो ऑलरेडी डाला था, इसको जो है विच इज़ फाइन, ठीक है। आई डोंट नो एरर क्यों दे रहा है, बट एनीवे उसको हम uh, आपको ज़रूरी नहीं है कि आप जो जितने भी uh, आपको रिकमेंडेशन दिखा रहा है आप सबको फॉलो करो। मिनिमम जो है आपको तब तक रिकमेंडेशन फॉलो करना है जब तक ये ग्रीन में नहीं चला जाता है। तो अब हमें क्या करना है, टेक्स्ट अभी जो हमारा आर्टिकल है उसमें सिर्फ 145 वर्ड्स है। अब मुझे इस वर्ड्स को जो मिनिमम लेंथ है उसे 300 तक पहुंचाना है, तो मैं अभी और कंटेंट इस पर लिखना कंटिन्यू करता हूँ।
तो दोस्तों आर्टिकल जो है ऑलमोस्ट जो है मेरा कंप्लीट हो गया है और अभी हम लोग नीचे स्क्रॉल करके देखते हैं। तो आपने, आप देखोगे तो मैंने बेसिकली यहाँ पे जो है सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है, एसएसएल कैसे जनरेट करना है, सिर्फ वहीं तक अभी लिखा है। अभी मैंने जो रिमेनिंग स्टेप्स हैं वो नहीं लिखे हैं कि आप जो है इस सर्टिफिकेट को कैसे यूज़ कर सकते हो अपनी वेबसाइट में, ठीक है। तो वो चीज़ एनीवेज मैं आर्टिकल को इलेबोरेट करूँगा, लेकिन जो मेरा पर्पस था आपको ये दिखाने का कि अगर अभी मैं स्क्रॉल डाउन करता हूँ तो आप यहाँ पे देखोगे SEO जो है वो भी ग्रीन हो चुका है, रीडेबिलिटी भी ग्रीन में है, यानी कि हमारा जो आर्टिकल है वो already at this point of time जो है वो ऑलरेडी जो है ऑप्टिमाइज्ड है, ठीक है। तो उस केस में मैं जो है पब्लिश पे क्लिक कर सकता हूँ और पब्लिक पे पब्लिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ फिर से आपसे पूछेगा पब्लिश पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप देखोगे जो आपका आर्टिकल है वो जनरेट हो चुका है। आप व्यू पोस्ट पे क्लिक कर सकते हो तो उससे क्या होगा, जो आपका आप जो पोस्ट है वो अपना देख पाओगे, ठीक है। तो ये पोस्ट है जो जनरेट हो चुका है। Okay, this is how it is going to look like, ठीक है। अभी मैं जो इसमें काफ़ी चेंजेस और करने वाला हूँ, तो ये फुल वेबसाइट नहीं है, इसमें काफ़ी जो भी मैं चेंजेस करूँगा और स्पेशली जो जितनी भी मैं आर्टिकल लिखता हूँ मैं कोशिश करता हूँ एक जो टॉप पे इमेज ज़रूर हो जो कि जो कि बेसिकली शॉर्ट में बता दी हो कि वो आर्टिकल किस चीज़ के अराउंड है। तो एनीवे जब आप देखोगे ये वीडियो तब तक जो आर्टिकल जो है प्रॉपरली बन चुका होगा, तो उस केस में मैं लिंक दे दूंगा, इस आर्टिकल पे जाके आप जो है आर्टिकल को देख सकते हो। लेकिन जो हमारा मेन पर्पस था कि ये जो योस्ट आप देख सकते हो ऊपर टूल बार में दिखा रहे हैं ग्रीन में होना चाहिए था, जो कि ऑलरेडी ग्रीन में हो चुका है। तो आपका ये जो पोस्ट है ऑलरेडी सफिशियंट है इस इस पॉइंट ऑफ टाइम में। और अब आपको जो है सिमिलर जो पोस्ट लिखने हैं अराउंड 12 से 15 पोस्ट लिखने हैं, उसके बाद जो है हम एडसेंस के लिए इसको अप्रूवल के लिए रिक्वेस्ट भेजेंगे, ठीक है। तो अभी मैं 12 से 15 आर्टिकल और लिखूंगा अगले 3-4 दिन में, ठीक है। उसके बाद जो है फिर नेक्स्ट वीडियो बनाना शुरू करूँगा। तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।